Paras Homeopathy चैनल के इस वीडियो में मैं डॉक्टर रामदेव लमोरिया आज आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूं उन टॉप फाइव होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जो आपको शरीर पे खुजली के अंदर, itching स्किन के अंदर या itchy skin के अंदर यूज की जाती है, उनसे आप अच्छी तरीके से राहत पा सकते हैं। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। एक वन बाई वन आपको सिम्टम्स के आधार पर बताएंगे किस किस कंडीशन में आपको उन मेडिसिन का यूज़ करना चाहिए। तो सबसे टॉप लीडिंग मेडिसिन में आती है दोस्तों नेट्रम म्यूरेटिकम। नेट्रम म्यूरेटिकम की खास कंडीशन होती है अगर आपकी स्किन ड्राई होती है, सूखी होती है, वहाँ पर कच्चा कच्चा सा पड़ जाता है, वहाँ पर आपको बार बार खुजली आती है, खुजली भी ऐसी आती है कि बार बार खुजाने का मन करता है, बहुत तेज़ी के साथ खुजली आती है, उस कंडीशन के अंदर नेट्रम म्यूरेटिकम का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। या लगातार आपको बार बार दाने बनते हैं, या आपकी गर्मी के मौसम के अंदर जैसे ज़्यादा ज़्यादा गर्मी बनती है, हीट के अंदर जाते हैं, जो सन एक्सपोजर के अंदर जाते हैं, तो आपको खुजली तेज़ी के साथ आती है, तो उसके अंदर सबसे best medicine natrum muriaticum. Natrum muriaticum की खास बात यह है कि उनको क्रेविंग जो होती है सॉल्टी चीज़ें खाने की होती है, नमकीन चीज़ें खाने का मन करता है, तो उनके लिए बेस्ट मेडिसिन है नेट्रम म्यूरेटिकम। यानी जिन लोगों की स्किन ड्राई होती है, नमक खाने का मन करता है, नमकीन या तेज जो चीज़ें होती है, स्पाइसी चीज़ें खाने का बार बार मन करता है, तो सबसे बेस्ट मेडिसिन है नेट्रम म्यूरेटिकम। सेकेंड मेडिसिन है जिसके बारे में हम बात करेंगे वह दोस्तों पेट्रोलियम। पेट्रोलियम एक ऐसी दवा है जहां पर विंटर सीजन के अंदर आपकी स्किन ड्राई होने लग जाती है, स्किन के ऊपर क्रैक्स आने लग जाते हैं, स्किन ड्राई के साथ में बहुत तेज़ खुजली अगर आपको आ रही है तो उसके अंदर सबसे बेस्ट मेडिसिन है पेट्रोलियम। यानी सर्दी के मौसम में अगर आपको शरीर पे खुजली है, किसी भी तरीके का कोई दाना नहीं है, स्किन रफ है, तो आप पेट्रोलियम का इस्तेमाल आसानी से कर सकते हैं। इसकी थर्टी पावर को दो से तीन बूंद जीभ पे डाल के ले सकते हैं या आधा कप पानी में डाल के भी लिया जा सकता है। अब बात करते हैं कि थर्ड नंबर की टॉप लीडिंग होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जो जनरली किसी भी तरीके की खुजली के अंदर यूज़ की जाती है, वो है सल्फर। सल्फर का मतलब है कि आपको बॉडी में किसी भी तरीके की खुजली, आपकी स्किन अनहेल्थी है, एक तरीके से आपकी स्किन का लुक चेंज होने लग जाता है, जो ग्लो होता है वो ख़त्म होने लग जाता है, या फिर आप अलग अलग तरीके के लोकल ऑइंटमेंट्स का इस्तेमाल कर लेते हैं, दवाइयों का इस्तेमाल करते हैं, उसके बावजूद भी वो चीज़ ठीक नहीं होती है। तो Homeopathy में आते ही हम स्किन के लिए क्या करते हैं, एंटीसोरिक मेडिसिन के रूप में सल्फर का इस्तेमाल करते हैं, जिससे आपकी खुजली के अंदर जल्द ही आपको राहत मिलने लग जाती है। तो यानी कि सल्फर का आप स्किन की खुजली के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं, जहाँ पर आपकी स्किन अगर अनहेल्थी हो, तेज़ खुजली आती हो, या कई तरीके की कोई भी दवाइयाँ काम नहीं करती हो, तो सबसे अच्छी दवा है। अब फोर्थ नंबर की मेडिसिन है जिसके बारे में मैं डिस्कस करूँ वो है रूमेक्स। जहाँ कई बार आप देखते हैं कि आपकी बॉडी के ऊपर किसी भी तरीके का कोई दाना नहीं होता, खुजली आती है, यहाँ आ गई खुजली, दूसरी जगह आ गई, तीसरे पार्ट पे खुजली आ गई, यानी आप खुजली से इतने परेशान हो जाते हैं कि दाना कुछ भी नहीं है, कोई इरप्शन नहीं है, किसी तरीके की स्किन डिजीज़ आपको नज़र नहीं आती है, लेकिन आपको खुजली कंटिन्यू बनी हुई है, उसके अंदर आप रूमेक्स थर्टी पावर का इस्तेमाल कर सकते हैं।
अब लास्ट एंड फाइनल मेडिसिन जिसको हम स्किन itching के लिए यूज़ की जाती है वो मेडिसिन है दोस्तों अर्टिका यूरेंस। अर्टिका यूरेंस उन कंडीशन में सबसे बेस्ट मेडिसिन है जहां पर आप क्या करते हैं कि बॉडी के ऊपर एलर्जिक कंडीशंस बनती है। आपको खाना खाया, आपकी स्किन के ऊपर खुजली आने लग जाती है, आप पोल्यूशन वाले एरिया में गए आपको खुजली आने लग जाती है, किसी चीज़ के कांटेक्ट में आए उससे आपको शरीर पे खुजली आने लग जाती है। यानी कि अर्टिकेरिया से संबंधित जो कंडीशंस बनती है, कई बार कि अर्टिकेरिया के अलावा पता ही नहीं चलता हमारी बॉडी के अंदर कुछ एलर्जी कंडीशन चल रही होती है, तो उनके अंदर अर्टिका यूरेंस का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये पांच मेडिसिन है जनरली जो यूज़ की जाती है, आप भी आप, आप, आपकी जो कंडीशंस है उसके अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं। लेकिन होम्योपैथी में बहुत सारी ऐसी दवाइयाँ आती है जो पेशेंट की अलग अलग सिचुएशन के अकॉर्डिंग या सिम्टम्स के अकॉर्डिंग दी जाती है। तो अगर आप इस चीज़ से लंबे समय से परेशान हैं तो आप नज़दीकी डॉक्टर से परामर्श करके भी ट्रीटमेंट ले सकते हैं। आप हमारे से परामर्श चाहते हैं तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर के द्वारा अपॉइंटमेंट लेके कंसल्ट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगी तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। मिलते हैं नई नई जानकारी एवं वीडियोज़ के साथ। धन्यवाद फ्रेंड्स।